जय हिंद एवरीवन, आप सबका आपके यूट्यूब चैनल Rashtra Seva पे स्वागत है। आज हम इंडियन एक्सप्रेस के एक एक्सप्लेन्ड पेज के आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। Kerala declares Man-Animal Conflict a state specific disaster. Sir, state specific disaster को डिक्लेयर करने से क्या फायदा होगा? नंबर वन, अब स्टेट की जो डिजास्टर अथॉरिटी है वो यहाँ पर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी टू टेक एक्शंस। नंबर टू, क्या पहले किसी और स्टेट ने ऐसा करा है? यस, उड़ीसा स्नेक बाइट को लेकर यहाँ पर उसको स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर यहाँ पे डिक्लेयर कर चुकी है। क्या इसके फायदे होंगे वो डिस्कस करेंगे। नंबर थ्री हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, that is project elephant. And elephant से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे। एंड अगर मैं बात करूं लेटेस्ट करंट अफेयर्स की, तो लास्ट ईयर प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट Elephant की डिवीजन को मिला, मिला दिया गया था and project tiger and elephant division उसका नाम रख दिया गया था। अब हम बात करते हैं Elephant की। ये जनरली आपने देखा कि ग्रुप में रहना पसंद करते हैं एंड इनको जो लीड कर रही होती है वो फीमेल लीड कर रही होती है। इंटरनेशनल वुमेन डे पे आपने बहुत सारे यहाँ पे कोट्स भी पढ़े होंगे इनसे रिलेटेड, एंड इससे पहले यूपीएससी इस तरीके का क्वेश्चन भी पूछ चुका है। एंड अगर हम इसका जेस्टेशन पीरियड की बात कर लें तो ये ऑलमोस्ट 22 मंथ्स होता है। अब बात करते हैं Elephant की। अगर हम Elephant की बात कर लें तो तीन स्पीशी आपके एनवायरनमेंट में बहुत जरूरी है। नंबर वन, Elephant एग्जाम्पल है कीस्टोन स्पीशी का। नंबर टू, फ्लैगशिप स्पीशी का। Number three is the umbrella species का। तीनों का एग्जाम्पल Elephant है। कीस्टोन स्पीशी का मतलब क्या होता है कि अगर वो स्पीशी नहीं हुई तो बाकी इकोसिस्टम पे यहाँ पर कुछ ना कुछ डैमेज हो सकता है। दैट मींस अगर फॉर एग्जांपल जितने भी टॉप प्रेडेटर्स हैं, टाइगर्स, चीता, अगर ये नहीं हुए तो बाकी इकोसिस्टम डैमेज हो सकता है। फॉर एग्जांपल अगर टाइगर्स की पॉपुलेशन अगर नहीं होगी यहाँ पे तो डैट मीन जो हर्बीवोर एनिमल्स हैं वो इंक्रीज होंगे एंड वो फॉरेस्ट को खा सकते हैं। इसलिए हमने देखा कि जितने ज्यादा टाइगर्स होंगे उतना अच्छा इकोसिस्टम वहां का होगा। Elephant is example of keystone species. Flagship, flag आपको पता लग रहा है हर कंट्री का एक फ्लैग होता है। दैट मीन्स कुछ एक आइकन, एक सिंबल, दैट मीन्स उस पर्टिकुलर हैबिटेट का यहाँ पर एक स्पीशी जो है वो क्या है, एम्बेसडर है, आइकन है, एंड जो कि एनवायरमेंटल कॉज के लिए यहाँ पर क्या कर रहा है, एक मैसेज दे रहा है। फॉर एग्जाम्पल लास्ट ईयर आपने देखा कि एक फ्रॉग था, गैलेक्सी फ्रॉग, ठीक है, जो कि फ्लैगशिप स्पीशी जिसको डिक्लेयर किया गया। तो फ्लैगशिप और अम्ब्रेला ये दोनों कंजर्वेशन एफर्ट्स के लिए यूज किए जाते हैं।
For example umbrella, that means कि अम्ब्रेला स्पीशीज को आपको कंजर्व करना बहुत जरूरी है, तभी आप बाकी सारी स्पीशी को भी आप कंजर्व कर पाएंगे और वो इकोसिस्टम में को एग्जिस्ट हो पाएगी। फॉर एग्जाम्पल अगर हम Elephant की बात करें तो मैं आपको दो चीजें बताता हूं। Elephant ग्रुप में चल रहा है एंड पर्टिकुलरली जो टस्कर है वो लीड कर रहा है, टस्कर आगे जा रहा है, वो पेड़ों को क्या करता है, अपरूट करता है, एंड पीछे एक ग्रुप आ रहा है हर्ड, वो क्या कर रहा है, उसके ऊपर जंप कर रहा है और पूरे पैच को वो क्या कर रहा है, क्लियर कर रहा है। एंड इसी के साथ वो जो बिग एनिमल्स टाइगर इन सब के लिए क्या कर रहा है, एक फॉरेस्ट एरिया और क्रिएट करके दे रहा है। नंबर टू, अगर हम बात करें एलिफेंट्स की तो ये क्या करते हैं कि जो ड्राई रिवर बेड होता है ये वहां पर क्या करते हैं, ट्रेंच, एक गड्ढा खोदते हैं एंड इनको मड में खेलना बहुत पसंद है। उसके बाद जब उसमें पानी भरता है तो डेट मीन्स यहाँ पर Elephant बाकी सभी एनिमल्स के लिए एक वाटर बॉडी क्रिएट करके दे रहा है। तो that means keystone species, flagship, umbrella. तो हमें Elephant को भी वहां पे कंजर्व करना पड़ेगा, उसी के साथ पूरे इकोसिस्टम की कंजर्वेशन होगी। तो यहाँ पर आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पता होना चाहिए कीस्टोन स्पीशी, फ्लैग, अम्ब्रेला तीनों का एग्जाम्पल है आपके पास Elephant. ओके, अब हम बाकी चीजें देख लेते हैं। टोटल इंडिया में एट प्रेजेंट अगर मैं बात करूं तो 33 यहां पर Elephant रिजर्व्स हैं एंड सबसे ज्यादा Elephant की पॉपुलेशन कर्नाटका में है। कौन से चार रीजन है? North eastern India, central India, north western India and southern India. ये चारों आपको पता होने चाहिए, डायरेक्टली आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। एंड प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट Elephant, इन दोनों डिविजन्स को लास्ट ईयर यहाँ पे कंबाइंड मर्ज कर दिया गया था and project tiger plus elephant division नाम रख दिया गया था। अगर हम टाइगर की बात करें तो टोटल 54 टाइगर रिजर्व्स हमारे पास हैं। जितनी भी ये प्रोटेक्शन वाली चीजें हैं ये सारी फ्लैगशिप स्पीशी हैं, बिकॉज ये पर्टिकुलर हैबिटेट के एम्बेसडर हैं, सिंबल हैं, आइकन हैं। तो ये चार जगह होगी आपके पास। Elephant is a natural heritage animal, has been, uh, given protection under Schedule 1 Species of Indian Wildlife Protection Act 1972। यहाँ पे शेड्यूल है ये, ठीक है, शेड्यूल 1 में है। Concerned at the primary need to restore the elephant habitats and reduce suffering of both elephant as well as human population, Government of India, यहाँ पे Elephant और ह्यूमन पॉपुलेशन ये दोनों को यहाँ पे सो दैट सफरिंग कम हो, तो यहाँ पे सरकार ने क्या चलाया, प्रोजेक्ट Elephant। जैसे प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था 1973 में, ऐसे हम देखते हैं कि प्रोजेक्ट Elephant हुआ 1991 में as a central sponsored scheme ministry of environment के अंतर्गत। ये आपको पता होना चाहिए कि प्रोजेक्ट Elephant कब स्टार्ट हुआ।
Project elephant का बेसिक ऑब्जेक्टिव्स क्या थे कि जो Elephant है उनके हैबिटेट है और कॉरिडोर्स है उनको प्रोटेक्ट करना है यहाँ पे, ठीक है। Man-Animal Conflict जो ये आज का आर्टिकल है जो लेटेस्ट अभी Kerala में इश्यू हुआ। वेलफेयर ऑफ कैप्टिव एलिफेंट्स, यहाँ पर ये तीन मेजर ऑब्जेक्टिव्स हैं प्रोजेक्ट Elephant के। And mandated by COP resolution of CITES MIKE, ये एक पता होना चाहिए आपको प्रोग्राम। माइक क्या है कि इलीगल जो किलिंग हो रही है एलिफेंट्स की उनको सबको मॉनिटर करना है आपको। ये बेसिकली साउथ एशिया में स्टार्ट हुआ था प्रोग्राम सन 2003 में with the following purposes. Following purpose क्या है यहाँ पे कि इलीगल जो किलिंग है Elephant की उसको यहाँ पर बचाना है। I hope this is clear. तो माइक आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है माइक के बारे में। नंबर 2 Elephant कौन कौन सी स्पीशी हैं, तीनों पूछी जा सकती हैं, कीस्टोन है, ठीक है। Generally top class predators keystone species होते हैं एंड बाकी दो फ्लैग और अम्ब्रेला कंजर्वेशन एफर्ट्स के लिए यहाँ पे यूज किए जाते हैं। तो ये तीनों स्पीशी का एग्जाम्पल है Elephant. नेक्स्ट, ये सारे आपके एनवायरमेंट या ज्योग्राफी के लिए अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट की साइड से लिए गए हैं। Elephant बहुत क्रूशियल रोल प्ले करता है in tropical forest ecosystem, seed dispersal, nutrient cycling, biomass removal, इन सब चीजों के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। And assisted vegetation generation through trampling and other effects that eventually shape the forest communities. जैसे मैंने आपको बताया टस्कर और पीछे हर्ड चल रही हैं। नेक्स्ट इज क्लाइमेट से रिलेटेड अगर हम बात कर लें तो जो Elephant के फॉरेस्ट होते हैं they sequester tons of carbon emitted in the atmosphere, जो एटमॉस्फेयर में कार्बन है एंड हमें क्लाइमेट चेंज के जो यहाँ पे एडवर्सिटीज हैं उससे शील्ड कर रहे हैं, इसलिए इनको इकोसिस्टम इंजीनियर्स भी कहा जाता है बिकॉज ये उस फॉरेस्ट को शेप कर रहे हैं, मेंटेन कर रहे हैं। इसलिए मैंने आपको बताया कि ये फ्लैगशिप भी हैं, वहां के एम्बेसडर हैं, आइकन हैं। उसके बाद मैंने आपको कीस्टोन भी बताया कि जो बाकी सारा पूरा का पूरा इकोसिस्टम खत्म हो जाएगा अगर एलिफेंट्स खत्म हो गए। एंड नंबर 3 इज अम्ब्रेला, यहाँ पे बिकॉज अगर इनकी प्रोटेक्शन नहीं हुई, जैसे मैंने आपको बताया कि ड्राई रिवर, रिवर बेड पर ये टस्क से अपने ट्रेंच बना रहे हैं एंड वाटर बॉडी क्रिएट कर रहे हैं, तो बाकी यहाँ पे स्पीशी के लिए प्रॉब्लम हो जाएगी, इसलिए इनको कंजर्व करना बहुत जरूरी है। तो ये इसलिए इनको इकोसिस्टम इंजीनियर्स भी कहा जाता है। नेक्स्ट, तीन तरह की स्पीशी हैं Elephant की जो पूरे वर्ल्ड में मिलती हैं। अफ्रीका में दो हैं और एशिया में एक है। जो एशियन, एशियन Elephant है लार्जेस्ट टेरेस्ट्रियल मैमल है, जिसको लार्ज फॉरेस्टेड हैबिटेट चाहिए to manage and maintain the viable population. Large forest habitat चाहिए इसको।
Thus, without doubt, the conservation of elephants test rest on securing large forest habitats. पर क्लियर है कि आपको लार्ज फॉरेस्ट हैबिटेट को सिक्योर करना होगा, फ्लैगशिप, ठीक है, कहीं ना कहीं एनवायरमेंटल कॉज के लिए दे रहा है। अगर ऐसा होता है तो आपको कंजर्व करना पड़ेगा। जैसे जेंजेटिक डॉल्फिन्स हैं, पूरे गंगा इकोसिस्टम का फ्लैगशिप स्पीशी है वो। So biologically the forest in which elephants dwell, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, जहां पर एलिफेंट्स रहते हैं, they are rich in diversity, quite obvious है, and act as water source for many perennial Indian rivers. Indian rivers के लिए कहीं ना कहीं वाटर सोर्स का भी ये क्या करता है, काम कर रहा है, वो फॉरेस्ट जिसमें एलिफेंट्स ड्वेल कर रहे हैं। तो ये सारी एलिफेंट से रिलेटेड चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। टोटल अगर मैं बात करूं तो तेरह यहाँ पे कंट्रीज हैं यहाँ पे इंडियन के अंदर, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर, वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जैसे टाइगर रेंज कंट्रीज थी, स्नो लेपर्ड की कंट्रीज थी, Bangladesh, Bhutan, Cambodia, China, India, Indonesia, Laos, उसके बाद Malaysia, Myanmar, Nepal, Sri Lanka, Thailand, Vietnam. ये तेरह कंट्रीज हैं जहां पर आपको क्या है, एशियन एलिफेंट। तो currently they are confined to the Indian subcontinent, South East Asia and some Asian islands. कौन कौन सी कंट्रीज हैं? ये तेरह आपके पास कंट्रीज हैं। एशियन एलिफेंट्स कहां पे माना जा रहा है कि डिस्ट्रीब्यूटेड है? टिग्रिस, यूफ्रेट्स, ठीक है, West Asia, through the Persia into the Indian subcontinent, South and South East Asia including Sri Lanka, Java, Borneo up to the North China. ये पूरी की पूरी यहाँ पर एरिया है जहां पर हम देख रहे हैं कि एशियन एलिफेंट्स वाइड स्प्रेड हैं। ओके, अब ये न्यूज है जो Kerala से रिलेटेड हमारे पास थी। इससे पहले हमने एलिफेंट से रिलेटेड सारे फैक्ट फिगर्स कर लिए हैं। Kerala on Wednesday declares Man-Animal Conflict as a state-specific disaster, becoming the first state in the country to do so. अब यहाँ पर एट प्रेजेंट अगर हम बात कर लें, अगर मैन और एनिमल में कोई कॉन्फ्लिक्ट होती है तो कौन संभाल रहा है? फॉरेस्ट डिपार्टमेंट संभाल रहा है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट किस तरीके से संभालता है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत। बट अगर किसी स्टेट ने, फॉर एग्जांपल Kerala ने यहां पर इसको डिजास्टर डिक्लेयर कर दिया है, तो अब रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके आप ऊपर आ गई? स्टेट के डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के पास आ गई, जिसको पावर कौन कर रहा है? Disaster management act. And now they can take quicker actions. अब वो क्विक एक्शंस ले सकते हैं, मोर डिसाइसिव एक्शन ले सकते हैं, बिकॉज अब रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट के डिजास्टर अथॉरिटी के ऊपर आ चुकी है। Now at the state level कौन इसका चेयरमैन होता है? Chief minister is the ex officio chairman and several departments including the forest departments are the stakeholders. तो ये आपके लिए पॉलिटी का क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है, कि चीफ मिनिस्टर का एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है।
डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अगर हम करें तो डिस्ट्रिक्ट जो कलेक्टर होता है वो is also the executive magistrate, वो हेड करता है डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को। एंड जैसे ही ये स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर हो जाता है या फिर कोई नेशनल डिजास्टर हो जाता है तो डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी यहाँ पर एक क्विक डिसीजंस ले सकती है, एक्सपीडिएट कर सकती है प्रोसेस को and actions overriding all the other norms. जो बाकी सारे नॉर्म्स चल रहे थे उन सबको ओवरराइड कर कर एक फास्टर एक्शन ले सकती है स्टेट की यहाँ पर डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। ये फायदा होगा इसका। एट प्रेजेंट कौन है? Chief wildlife warden. There is only one such post in the state जो टेक केयर कर रही है कोई भी ह्यूमन और एनिमल की कॉन्फ्लिक्ट है। 2015 में उड़ीसा ने स्नेक बाइट को स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर किया था यहाँ पे डिक्लेयर। 2020 में Kerala ने कोविड को स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर यहाँ पे डिक्लेयर किया था। इसके अलावा सनस्ट्रोक, सनबर्न, हीट वेव्स, इन सबको भी डिक्लेयर किया जा चुका है 2019 में। उसके अलावा हम देखते हैं कि लाइटनिंग एंड कोस्टल इरोजन 2015 में, ठीक है, तो ये सब पहले डिक्लेयर हो चुके हैं। ये आपके लिए स्नेक वाला जो है फैक्ट वो इंपॉर्टेंट है। ओके, अब अगर मान लेते हैं कि स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर हो गया, अब यहाँ पे कौन सी यहाँ पर पावर है extra. As per the section 71 of the disaster management act, no court, कोई भी कोर्ट एक्सेप्ट सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, इनके अलावा कोई और court shall have jurisdiction to entertain any suit or proceeding in respect of anything done by the relevant authority in pursuance of any power conferred by this act. ठीक है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अलावा किसी और कोर्ट के पास यहाँ पर जुरिडिक्शन नहीं होगी with respect to the decisions taken by the authority in pursuance of this act. Number 1, section 72 क्या कह रहा है कि the provision of this act will have an overriding effect on any other law during the specific period that a disaster has been declared. यहाँ पे इनके जो प्रोविजंस हैं एक्ट के, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के, इसके जो प्रोविजंस हैं उनका ओवरराइडिंग इफेक्ट होगा on the any other laws. इसलिए ही यहाँ पर आपको मैंने शुरू में भी बताया कि स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर के बाद यहाँ पर कुछ ओवरराइडिंग और यहाँ पे डिसीजन को एक्सपीडिएट करके सरकार ले सकती है। तो ये टॉपिक हमारे ज्योग्राफी से रिलेटेड भी था यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। एंड पॉलिटी के भी कुछ कंसर्न्स हैं कि chief minister ex officio chairman है। यहाँ पे हमने प्रोजेक्ट Elephant के बारे में डिस्कस कर लिया एंड एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी का तीनों स्पीशीज कर ली, कीस्टोन स्पीशी क्या होती हैं, फ्लैगशिप क्या होती हैं, अम्ब्रेला स्पीशी क्या होती हैं। तो ये टॉपिक आपको मैंने होलिस्टिक तरीके से यहाँ पर अब समझा दिया है एंड आई होप आप न्यूज़पेपर को इसी तरीके से कैच कर रहे होंगे बिकॉज सीडीएस का पेपर अब बहुत ही अपग्रेड हो चुका है उनके क्वेश्चंस का एंड ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट हम देखते हैं कि सीएपीएफ का पेपर या सीडीएस के पेपर के जो क्वेश्चंस हैं वो यूपीएससी के प्रीलिम्स के यहाँ पर ऑलमोस्ट यहाँ पे बराबरी पे आ चुके हैं।
तो with these words I conclude my today session. जय हिंद to all, take care.